नमस्ते भाईयो, होब तुम लोग का सब ठीक चदरा है आज का विडियो उन लोग के लिए है जिनके पास जिम मेंबर्शिप नहीं है या जिनके गाव में जिम नहीं है तो अगर आपको वरकाउट करना है और एक फिट लाइफस्टाइल जीनी है तो मैं आपके लिए लाया हूँ एक फुल बॉड़ी वरकाउट जो आप घर पे या ऐसे ग्राउड में परफॉर्म कर सकते हो बिना किसी weights या equipment के आपको सिर्फ लगने वाला है discipline और आपके अंदर fitness के लिए आग साथी साथ हम एक bag use करेंगे जो आप college या school में लेके जाते हो थोड़े से resistance के लिए इसके अंदर हम ऐसे पत्थर या water water ऐसे कुछ चीज़े भर सकते है थोड़े extra weight के लिए तो हम circuit style training करने वाले है कुल मिला के 5 exercise है हर exercise में जितने भी reps हो सके उतने perform करने है अगर आप एक new viewer हो तो सबसे पहले जाके subscribe बटन दबाईए और साथी वो bell icon भी दबाना ताकि आप कोई future video मिस नहीं करोगे और instagram पे follow नहीं करते हैं तो username है साकेत गोखले मैं नीचे link डाल देता हूँ उधर जाके follow कीजिए और support कीजिए मैं motivating content यह सब डालते रहता हूँ तो आप जाके वो देख सकते हो तो पहला exercise इस workout routine का होने वाला है squats अगर आपको body weight squats 20 reps से ज़्यादा लगाने नहीं आते तो weight मत आच कीजिए पहले body weight squats के साथ start कीजिए मैंने भी अपनी fitness journey इसी जगह शुरू की थी दो साल पहले squats में एक narrow stance लीजिए और पूरा नीचे जाए उतर 2 second के लिए hold कीजिए और वापस जमीन को अपने पैरों से push कीजिए तो एक और बार नीचे जाए hold कीजिए और वापस उपर आए जितना भी नीचे जा सकोगे उतना नीचे जाए और वापस उपर जाके ऐसे जितने भी reps हो सके उतने लगाने है 20 से ज्यादा आप कर सकते हो तो इस बैग में मैंने पत्थर भरे हुए रखे है तो बैग को इस तरह आपके सामने यह जो हैंडल रहता है उसका इस्तमाल करके सामने पकड़ो और वापस सामने देखो एक लंबी सास लो नीचे बहुत ज्यादा टेंशन फील होगा और स्कॉर्ट सबसे बढ़िया एक्सराइज आपके लेग को ग्रो करने के लिए तो ओके तो स्कॉर्ट खतम करने के बाद बिना रेस्ट लिए हम जाएंगे नेक्स एक्सरसाइज पर दूसरा एक्सरसाइज होने वाला है पुश अप्स जो मेंली हमारे चेस्ट को ट्रेन करेगी तो हम ऐसे दो पत्थर लेंगे इन दो पत्थरों को जमीन पर रखते हुए नीचे जाओ, होल्ड करो वापस ऊपर आओ नीचे होल्ड करो वापस ऊपर आओ और यह करते समय है आपको आपके चेस्ट में टेंशन फील होगा और यह सबसे बढ़िया एक्सरसाइज है चेस्ट ग्रो करने के लिए तो इसके जितने भी रेप्स हो सके उतने परफॉर्म क पुशप को परफॉर्म करो और अगर आप लोगों से सिर्फ दो रेप्स हो रहा है तो चलता है सब लोग किधर से स्टार्ट करते हैं मैं भी पहले दिन पर सिर्फ एक पुशप मारता था पर जैसे आप यह करते जाओगे आपकी स्टेंद बढ़ती जाएगी और एंड में आपको रिजर्ट दिखने चालो होंगे बस करते रहना है वो इंपोर्टन है गिव अप मत करो तो पुशप सोने के बाद बिना रेस्ट लिए हम जाएगे नेक्स मूवमेंट पे नेक्स एक्सराइज होने माला है शोल्डर के लिए जिसको हम साइड लाटरल रेस कहते है यह एक्सराइज करने से आपको वो ब्रॉड वाइड लुक मिलेगा आपके फिजीक पे एक टाइम पे हम सिर्फ एक साइड को ट्रेन करेंगे क्योंकि हमारे पास अभी एक ही बैग है तो हैंड बैग के जो हैंडर है उसको इधर पकड़ो और बैग को ऐसी तरह से उपर लेके चल आप यहां पर अपको ट lawyers लोगा चशोल्डर में और वापस नीचे आओ और ज्यादा है वी मत करना है आपकी इंजरी उन्हें हो सकती है तो यह करते और सीधा उपर लाओ इधर उपर करो एक गो से के लिए हटील लाते समय एसे यहि मत नीचे ले और जाने के बाद अब करो और धीरे से कंट्रोल करके वेट को नीचे लेके आओ जितने भी रेप्स हो सके उतने रेप्स परफॉर्ण करो ओके तो एक साइड खतम होने के बाद डिरेक्टली बिना रेस्ट लिए हम दूसरी साइड को ट्रेंड करेंगे ओके अभी हमने ट्रेंड किया हुए हमारे लेग्स चेस्ट का ट्रेनिंग हो गया है शोल्डर को ट्रेंड किया है नेक्स्ट हम ट्रेंड करेंगे हमारे आंज को जो सबका फेवरेट मसुल रहता है स्टार्ट करेंगे ट्राइसेप के साथ पत्थर को ऐसे लो इस एक्सरसाइज को कहते है ट्राइसेप किक बाक पत्थर को इस तरह लो फिर से एक साइड को एक टाइम भी ट्रेंड करेंगे थोड़ा सा अपने बॉड़ी को बेंड करो और इस तरह से पीछे आओ और होल्ड करो को दर वापस नीचे आओ कि स्क्वीज करो पीछे जब जाओगे आपको अपके ट्राइसेप्स में एक टेंशन और स्ट्रेच फील होगा बहुत ही बड़िया एक्सराइज है जब आपके पास एक्विपमेंट नहीं रहता तो आप इस चीज के साथ ट्राइसेप्स को अपके ग्रो कर सकते हो एक चीज इसके बारे में आपको ध्यान रखना है जब आप एक्सराइज परफॉर्म करोगे आपके आपका जो अपर आम ह अपके आपके पांस तक का पाउर्म करना है ऐसे एसे मत करो उससे रिजल्ट नहीं दिखेंगे ये पाट फिक्स दखो पूरी तरह से मीचे करो हो अब दीरे से नीचे लेके आओ जितने भी रप्स हो सके उतने परफॉर्म करो और आपको बहुत ही बढ़िया बॉयन फील हो यह खतम होने के बाद एक और बार बिना रेस्ट लिए हम अपने बाइसेप्स को ट्रें करेंगे यह बैक के साथ भी कर सकते हो पत्थर के साथ भी कर सकते हो तो जब आप उपर आओगे एक दो सेकेंड के लिए होल्ड करो इदर इस पोजेशन में बाइसेप्स में स्क्वीज करो अच्छे से और वेट को कंट्रोल करते हुए वापस नीचे लेके आना है जितने भी रेट्स हो सके उतने करो जब तक आप ठक नहीं जाओगे करते रहो करते रहो और एक साइट ट्रेन करने के बाद बिना रेस्ट लिए हम दूसरी साइट ट्रेन करेंगे तो दोनों साइट ट्रेन करने के बाद हम नेक्स एक्सरसाइज हमारे कोर और आब्स के लिए करेंगे जिसको हम प्लैंक कहते है बहुत ही फेमस एक्सरसाइज है जमीन पे इस तरह से आओ और आपके कोर को टाइट रखने की कोशिश करो इसको एक मिनिट के लिए आपको होल्ड करते हुए रखना है बिल्कुल सीधा रहना है उपर मत रहो ज्यादा नीचे नहीं एक स्ट्रेट लाइन में आपके जो ग्लूट्स है अच्छे से स्क्वीज क कर दो यह एक्सराइस कहतम होने के बाद हमारा जो एक पूरा सर्कित है वो खतम होता है तो हमने क्या क्या किया लेग्स के लिए स्कॉर्ट्स चेस्ट के लिए पुश-प्स शॉल्डर के लाटरल रेज आध गया बाइसेप्स हो गया और को ड़ों अभी यह सब एक्सराइस ह मैंने आप लोग के साथ शेयर किया वह बहुत बढ़िया तरीका है आपकी फिटनेस जोनी की शुरुवात करने के लिए तो यह जो है सारी एक्सराइज बेस होगा आपका यह करते करते आपकी स्टेंद बढ़ेगी और उसके बाद अगर आपको फिटनेस से प्यार हो गया तो आप जिम जोईन कर सकते हो तो यह वरकाउट रूटीन जयाधा मजएदार बनाने के लिए यह विडियो एक दोस्त को भेजो ताकि आप दोनों साथ में वरकाउट कर सकते हो और देख सकते हो कि कौन जयादा सरकिट कर सकता है यह पर याद रखना कि आपकी सबसे बड़ी तो discipline रखना यह करते रहना और आपको results दिखेंगे और मुझे पता है कि सिर्फ यह करने से बहुत ही अच्छी body नहीं बनती पर यह fitness lifestyle के बारे में वीडियो है और अगर आप अगर आप किदर गाव में हो या आपके पास gym या weights का access नहीं है तो आप यह कर सकते हो चुट्टी प